हेलो दोस्तों, मैं आशुतोष कुमार, आप देख रहे हो sabka knowledge यूट्यूब चैनल। आप लोग के लिए डिमांड था कि भैया प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन दीजिए। ये ऐसा question paper है कि इसका इतना डिमांड था क्योंकि देखिए और बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाइए या मत बनाइए, इसको ज़रूर बना कर जाना है। आज मैं लेकर आया हूँ और यहाँ पे हैंड रिटन नहीं है कि आप लोग को प्रॉब्लम होगा, सब खत्म कर दिया है, एकदम वर्ड टू वर्ड मिलेगा। और प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि प्रीवियस जब हम लोग दिए थे एग्जाम तो उसमें लॉकडाउन था, तो लॉकडाउन में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में ज़्यादा फोकस किया गया था। एग्जाम में भी आया था, मॉडल में भी वही सब आया था, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव भी था, सब्जेक्टिव भी था। ऑब्जेक्टिव नहीं कराया, पहले सब्जेक्टिव करा रहे हैं क्योंकि ऑब्जेक्टिव का जितना model set का क्वेश्चन है तो सारा ऑब्जेक्टिव करा देंगे फिजिक्स में, हाँ सारा ऑब्जेक्टिव करा देंगे, टेंशन मत लीजिए। तो ऑब्जेक्टिव हो जाएगा और सब्जेक्टिव का फाइनल पेपर करा दे रहे हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है और स्कोरिंग पेपर था, प्रीवियस ईयर के बारे में पता होगा, तो इसीलिए इसको मस्ट कर लेना है। इसके बाद नया model set आएगा तो उसको कर लेना है, उसके बाद नोट्स वगैरह अपना रिवीजन करना है, उसके बाद नोट्स जिसका नहीं होगा तो और क्वेश्चन बनाएगा, नहीं तो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बाद में हम बात डिस्कशन करेंगे। कोई दिक्कत होगा तो कमेंट वगैरह करिएगा। इंग्लिश इकोनॉमिक्स का भी देंगे और फिजिक्स का भी देंगे, तीन सब्जेक्ट में धाकड़ मजा कर रिजल्ट बनाएंगे और बाकी और दो खुद से करिएगा। चलिए तो थैंक्स फॉर वॉचिंग करेंगे बाद में, पहले क्लास को स्टार्ट करते हैं। चलिए क्या बोल रहे थे, और थोड़ा सा शेयर वगैरह करिए ताकि हम भी, हमको भी एनर्जी मिले, मोटिवेशन मिले कि नहीं काम कर रहे हैं तो लोग सपोर्ट दिखा रहे हैं। चलिए सेक्शन ए में आपका very short answer type question रहता है, सारा का सारा हम नहीं बनाएंगे, एक दो छोड़ देंगे आपके लिए भी, ताकि अपना नोट्स या जहाँ से पढ़ते होंगे कितना याद है क्या अपने से भी रखिएगा। कुछ कुछ बनाए हैं, एक, एक आध दो को छोड़ेंगे हर में ताकि आप भी खुद से प्रैक्टिस कर सकें। तो very short answer type question रहता है सेक्शन ए में, ठीक है। आपको दिखाते हैं थोड़ा सा पेपर, बोलिएगा भैया कहाँ से दे दिए सब, वो अभी रहने देते हैं, उसका पीडीएफ नहीं बना, पीडीएफ बना के उसको टेलीग्राम में भेज देंगे, और होगा तो केमिस्ट्री का भी मैथ का भी सारा का पीडीएफ भेज देंगे। solution सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश, इकोनॉमिक्स एंड फिजिक्स का दे सकते हैं मेरे दोस्त, इसी का देंगे, ठीक है। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन उसमें देखिएगा, तो फर्स्ट लिखा हुआ है state any one property of electromagnetic waves. Electromagnetic waves का बहुत सारे प्रॉपर्टी होते हैं, चैप्टर पढ़े होंगे तो ठीक है, नहीं पढ़े होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ लीजिएगा उसको एक बार। क्या बोलते हैं, बहुत सारे प्रॉपर्टी होते हैं, आपको एक प्रॉपर्टी लिखना है तो एक प्रॉपर्टी यहाँ पे मैंने लिख दिया हूँ। क्या है, electromagnetic waves are transverse in nature, एकदम याद रखिएगा, बहुत पॉपुलर है, हमेशा याद रखिए कि ट्रांसवर्स इन नेचर। और भी लिख सकते हैं कि मीडियम के रिक्वायर्ड नहीं होता है, प्रोपगेट करती है वैक्यूम में भी। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का पढ़िएगा जब चैप्टर तो उसमें मिल जाएगा, तो वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए ये भी इंपॉर्टेंट है इसीलिए। चलिए इसके बाद सेकंड, डिफाइन इंडक्टिव रिएक्टेंस क्या होता है, और मान लीजिए कैपेसिटिव रिएक्टेंस भी दे सकता है। तो इस टाइप का ही पॉपुलर क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाइए, पढ़िए, ताकि रिवीजन करते वक्त ध्यान दें कि कौन से पढ़ना कौन से छोड़ना है, ठीक है। model set भी आएगा तो उसमें भी ऐसे करना होगा। चलिए इंडक्टिव छोड़ना नहीं, छोड़ना किसी को नहीं है, मतलब किस पे ज़्यादा फोकस करना किस पे कम फोकस करना, बोलिए भाई छोड़ के पढ़ेंगे, वैसा नहीं करना, ठीक है। चलिए इंडक्टिव रिएक्टेंस क्या होता है, inductive reactance is the resistance of an inductive circuit. Inductive circuit, capacitive circuit, तो ये सब का इंडक्टिव रिएक्टेंस किस, किस, किसका है, इंडक्टिव सर्किट का। अलग वर्ड में कहना चाहते हैं, एक और वर्ड में कहिएगा तो क्या होगा, अगर कैपेसिटिव रिएक्टेंस रहता तो कैपेसिटिव क्या हो, कैपेसिटिव सर्किट का, इंडक्टिव रिएक्टेंस है तो इंडक्टिव सर्किट का, ठीक है। या दूसरा वर्ड में बोल सकते हैं कि इन अदर वर्ड, यहाँ तक हो गया डिफिनेशन, यहाँ तक एग्जाम में लिख दीजिएगा, नंबर मिल जाएगा, हम लोग यहीं तक लिखे थे, हो गया। लेकिन जिसको समझ में नहीं आ रहा तो उसके लिए एक और है कि we can say that inductive reactance is the opposition, opposition है offered by the inductor in an AC circuit. AC circuit में जो इंडक्टर अपोजिशन लगाता है, रोकता है फ्लो ऑफ करंट को, तो उसी को क्या बोलते हैं, इंडक्टिव सर्किट। टू फ्लो, आगे नीचे लिखा हुआ to flow, to flow of alternating current ना एसी करंट, ठीक है। It is denoted by XL, यहाँ पे ऐसे लिखिएगा एक्स और यहाँ पर एल, टाइपिंग में ऐसे हो गया है। And it is, it S I unit is ohm, ohm का सिग्नेचर ऐसे करके दे दीजिएगा। इस टाइप से समझ कर, अगर नहीं तो एक लाइन में लिख दिए कि इंडक्टिव सर्किट क्या है, inductive reactance is the resistance of inductive circuit, एक ही बात है, ठीक है। तो ऐसे करके सब पढ़िएगा। चलिए डिफाइन द, ये सब वन नंबर का छोटा छोटा क्वेश्चन है, सब एक एक नंबर का, ठीक है ना, ये सब छोटा है, ठीक है। तो ये सब एक एक नंबर का क्वेश्चन था। चलिए पाँच नंबर मिलेगा ना, पाँच तो इसमें सात में से पाँच बनाना है। Define the linear magnificence of lens, ठीक है। तो लीनियर मैग्निफिकेंस का फार्मूला होता है, इसको डिनोट करते हैं एम से, साइज या हाइट जो बोलना है जो बोलिएगा, इमेज बाई बटा में यहाँ पे समझिए height of the object, height of the image by height of the object, I by O भी इसको लिख सकते हैं। यहाँ पे लिख दिया है आई बटा में ओ, या फिर ए डैश बी डैश बटा में ए बी बी। यहाँ पे देखिए फिगर में देख लीजिए, ए डैश बी डैश, देखिए साइज ऑफ द इमेज, यहाँ पे आपका इमेज बन रहा है, देखिए यहाँ पर इमेज बन रहा है, तो ए डैश बी डैश, और यहाँ पे देखिएगा ऑब्जेक्ट यहाँ पर है तो बटा में ए बी बी बी, तो यहाँ पर ए बी, तो हाइट, हाइट तो इमेज भी कर सकते हैं, तो इमेज का हाइट आई हो गया और ऑब्जेक्ट का हाइट ओ हो जाएगा, तो ऑब्जेक्ट का हाइट ओ से डिनोट कर देंगे, तो ऑब्जेक्ट का हाइट यहाँ, हाइट यहाँ पर है, हाइट हो गया, ठीक है। तो जैसे बनाना होगा सही इमेज का हाइट या साइज दोनों एक ही बात है, एक ही सेम है, ठीक है। आई या ओ से दिखाइए, आई से मैंने हाइट ऑफ द इमेज और हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट, ठीक है ना, ए डैश बी डैश एक ही बात है दोनों, ठीक। तो ऐसे करके फिगर से दिखा सकते हैं, फिगर ना भी बना सकते हैं, ठीक है। लेंस का तो लेंस का बना दिए, लेकिन फिगर बना दिएगा तो अच्छा नंबर थोड़ा सा मिलता है कि हाँ चलिए है, तो इस टाइप से। चलिए इसके बाद, इसके बाद क्या था हम लोग फोर्थ नंबर में, चलिए ठीक है। और हम तो शायद फिगर नहीं बनाए थे, बस केवल लिख दिए थे कि लीनियर मैग्निफिकेंस डिफाइन कर दिए थे। चलिए इसके बाद what are the coherent source of light, ठीक है ना। And coherent source of light का यहाँ पे एक और डिफिनेशन अलग से देता है, लेकिन कोहेरेंट हो गया, इंटरफेरेंस हो गया, ये सब इंपॉर्टेंट है, हमेशा हमेशा पूछेगा। तो what are the coherent source of light, answer देखिए, coherent source of light are the those sources which are emit a light having having a same frequency. वैसे लाइट जिस जो सेम फ्रीक्वेंसी से इमिट होता है, इमिट में निकलता है, वैसे सोर्स से जहाँ से सेम फ्रीक्वेंसी से लाइट निकलते हैं तो वैसे लाइट को बोलते हैं हम लोग coherent source of light, coherent source of light, ठीक है।
तो जो जौन सोर्स से कोहेरेंट निकलेगा तो उसको बोले कोहेरेंट सोर्स ऑफ लाइट, ठीक है। लाइट हो गया कोहेरेंट और सोर्स तो कोहेरेंट सोर्स ऑफ लाइट, ठीक। Emits having the same frequency and wavelength in the same phase difference और दे हैव कांस्टेंट क्या है फेज डिफरेंस। फेज डिफरेंस क्या होता है, पाथ डिफरेंस क्या होता है, चैप्टर पढ़िएगा तो वहाँ पे सब क्लियर आएगा। लेकिन याद रखिए कि फेज डिफरेंस एंगल डिफरेंस हम लोग देखते हैं जहाँ पे कांस्टेंट रहता है, ठीक है ना, और जिसका फ्रीक्वेंसी सेम रहता है एंड वेवलेंथ सेम रहता है, तो वैसे लाइट को बोलते हैं कोहेरेंट लाइट, और वो लाइट जहाँ से इमिट होता है तो उसको बोलते हैं कि कोहेरेंट सोर्स ऑफ लाइट, ठीक है। तो इसको पढ़ लीजिएगा और माइंड में बैठा कर याद कर लीजिएगा। What is the maximum kinetic energy of photo electrons is 3 volt and given that its stopping potential, then what is its क्या स्टॉपिंग पोटेंशियल, छोड़ दिया होगा शायद लिखने के लिए। देखिए तो ये मॉडल क्वेश्चन में भी था, तो जब मॉडल बना रहे थे हम तो इसको हम सोचे कि बना के देखते, तो बना रहे थे तो हमको इसका फार्मूला याद था काइनेटिक एनर्जी का one by two M V square, तो उस फार्मूला बैठा के देख रहे गलत हो जाए, समझ में नहीं आ रहा। तो इसका solution देखे जब तब समझ के आया, इतना आसान था। <laughs> तो कभी कभी क्या होता है कि हम लोग खुद से दिमाग लगाते रहते हैं ना, जब मान लीजिए इस टाइप का पढ़े नहीं थे और दिमाग लगाते रहिएगा तो बहुत दिक्कत हो जाता है। जब पढ़े हैं तो उसी टाइप फोकस जल्दी से बनता है, तो सोचते रह गए बहुत गलती हो दोबारा इतना बड़ा, जब इसका solution देखे तो दो लाइन में बन गया, ठीक। पहला ये डाउट था कि बिना पढ़े मतलब कर रहे थे, पढ़े नहीं थे अच्छा से, तो उसको मतलब पढ़े थे इस टाइप के न्यूमेरिकल प्रैक्टिस नहीं किए थे, सिंपल सिंपल न्यूमेरिकल बनाया था अलग से, काइनेटिक एनर्जी में बनाए थे लेकिन ऐसा नहीं बनाया था, मॉडल में था तो बनाया तो गलत हो गया, पहला कारण। दूसरा कारण कि अच्छा से पढ़े नहीं थे क्वेश्चन, उसके कारण बहुत गलत हो गया, टाइम लग गया था इसमें हमको, इसलिए आप लोग को बता रहे हैं। कभी कभी क्या होता है ना कि किसी क्वेश्चन में पहले तो पढ़े नहीं रहते उस टाइप के, तो वहाँ पर टाइम चला जाता है, और दूसरा ध्यान से पढ़ते नहीं तो वहाँ पर भी टाइम चला जाता है। देखिए कितना आसान था, कितना छोटा था, हम इसको अलग से बनाने लगे थे। देखिए काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आपको पता था कि one by two M V square, तो यहाँ पे बैठा दिए थे कि वन बाई टू और एम वी स्क्वायर, ठीक है। और बना मार निकाल रहा, कुछ समझ में नहीं आ रहा, तब देखे जब आंसर तो इतना आसान था। गिवन दिया हुआ है कि के मैक्सिमम का वैल्यू थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और मैं इलेक्ट्रॉन का यहाँ पर इसका वैल्यू अलग बैठा रहा था, इसका इलेक्ट्रॉन वोल्ट एक ही है, एक ही में, तो इसलिए पढ़ना जरूरी है। जब पढ़े रहेगा अच्छे से ना, तो ये हम लोग अच्छे से नहीं पढ़ाई हुआ था तो हम मॉडल बना के देख रहे थे, नहीं बना, तो solution देखे तो आसान हो गया। इसीलिए पहले पढ़ लेना है, उसके बाद अपना दिमाग लगाना है, पहला कारण। और दूसरा ध्यान से पढ़ना है। ये भी यहाँ पे के मैक्स का वैल्यू दिया हुआ है, देखिए देखिएगा के मैक्स का वैल्यू दिया हुआ है, के मैक्स बराबर फार्मूला भी याद होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, फार्मूला भी याद होना चाहिए तभी बनेगा, ठीक। देखिए फार्मूला कैसे याद होगा, if the maximum kinetic energy of photo electron is three electron volt दिया हुआ है, देन व्हाट इज क्या है स्टॉपिंग पोटेंशियल, स्टॉपिंग वही तो स्टॉपिंग पोटेंशियल छूट गया होगा, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होगा, तो काइनेटिक एनर्जी का रिलेशन और स्टॉपिंग पोटेंशियल से आपको पता होना चाहिए कि काइनेटिक एनर्जी का रिलेशन क्या होता है। गिवन में जो दिया उसको लिख दीजिए, न्यूमेरिकल बनना कहीं तो जो जो गिवन उसको लिख दिए, उसके बाद फार्मूला देखिए कौन फार्मूला लगता है। तो देखा है कि काइनेटिक एनर्जी बराबर पूछ रहा है, रिलेशन पूछ रहा है, तो फार्मूला याद होना चाहिए कि के मैक्स बराबर ई वी नोट, के मैक्स दिया हुआ है तो ई वी नोट निकाल देंगे, सिंपल है।
तो जानकारी होना चाहिए। देखिए हम ई का ई से ई कट गया, अब ई का वैल्यू बैठा रहे थे, ई का वैल्यू बैठाते रह <laughs> बनबे नहीं करेगा, इसीलिए एग्जाम में आया था, एग्जाम में आया था धड़ से दो मिनट में बना दिए थे। लाइक तो पढ़ना है, पहले पढ़ना है अच्छे से, उसके बाद कुछ करना है, सोचना समझना है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा दिमाग लगाना है, नहीं बनता तो उसको solution देखिए आगे बढ़िए, ज़्यादा दिमाग लगाइएगा तो टाइम वेस्ट हो जाता है। घर पे करते एग्जाम में तो एकदम वहाँ तो सोचना ही नहीं है कुछ, वहाँ तो टाइम ही नहीं बचता है, वहाँ तो एकदम बस याद होना चाहिए, याद एकदम एक एक अथी कि देखे बना दिए, देखे बना दिए, ऐसे टाइप से। तो पूरा घर से रिवीजन करके बना के पढ़ के जाइएगा ना तो वहाँ पर दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए गिवन दिया हुआ है, न्यूमेरिकल समझिए पहले, इलेक्ट्रॉन वोल्ट आसान था, इसका फार्मूला होता है कि दिया हुआ है तो फार्मूला बैठा दिया, ई से ई कट गया तो थ्री वोल्ट हो गया, तो बहुत आसान था। इसमें हमको बहुत टाइम लग गया था, दो लाइन के था ना, इसमें हमको पाँच दस मिनट ज़्यादा लग गया था, तो इस हिसाब से कभी कभी होता है। तो चलिए कुछ घटना से चलिए आगे देखते हैं हम लोग, आगे देखिए इन विच बाइसिंग द क्या है condition of the junction diode work. अब कौन सा तो रिवर्स बाइसिंग याद रखिएगा, जो डायोड काम करता है तो हमेशा रिवर्स बायस में काम करता है, ठीक है ना। तो इसको याद रखिए, बाइसिंग पढ़िएगा, रिवर्स बाइसिंग फॉरवर्ड बाइसिंग, तो समझ में आ जाएगा सब कुछ। Given the symbol of truth, देखिए न्यूमेरिकल में कभी कभी क्या होता है कि सर पढ़ा दिए और स्टूडेंट सोचेगा हम खुद से बना के देखते हैं, तो खुद से नहीं, जब तक उस टाइप से हर एक टाइप को पढ़िए, पूछिए सर इस टाइप से बताइए, हर एक टाइप जब बता देंगे सर तब आप खुद से प्रैक्टिस करिएगा ना, इस टाइप का बताएं तो ऐसे बनाएंगे। अब बिना टाइप जाने बनाइएगा तो नहीं ना बनेगा, तो वही होता था, देखते देखने से कुछ नहीं होगा, सीखना होगा, उसके बाद बनाना होगा तब बन पाएगा न्यूमेरिकल, ठीक है। पहला और दूसरा है न्यूमेरिकल में फार्मूला याद होना चाहिए, कौन फार्मूला लगेगा, कहाँ पर कौन फार्मूला लगेगा वो याद होना चाहिए। न्यूमेरिकल बन जाता है आसान, न्यूमेरिकल में नंबर भी नहीं करता है, इसीलिए थोड़ा सा उसमें दिमाग नहीं ज़्यादा नहीं लगाना, पर उस टाइप का प्रैक्टिस कर लेना है पहला, उसके बाद फार्मूला को याद कर लेना है दूसरा में, काम खत्म, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो न्यूमेरिकल का बता दिए कैसे क्या होता है। चलिए एक आपको क्वेश्चन आपको लास्ट नंबर सेवन नंबर का आपको छोड़ दे रहे हैं, give the symbol of truth table for the NAND gate and do yourself. देखिए इसका छोड़ने का रीजन ये है कि एक क्वेश्चन आप लोग एक खुद से बनाइए, पहला कारण आपने जहाँ से पढ़ रहे हो नोट्स जो फॉलो करिए। दूसरा कारण कि हम लोग समय टॉपिक शायद डिलीटेड है, हम नहीं पढ़े थे, नैंड गेट फैन गेट जो होता है ना, ये कंप्यूटर वाले स्टूडेंट इसको अच्छे से पढ़ते हैं, तो हम लोग कंप्यूटर था नहीं, फिजिक्स में भी था तो टॉपिक नहीं पढ़े थे, तो इसको हमको आइडिया नहीं है, ठीक है। तो इसको आप खुद से बना के देखिए। चलिए डू योर सेल्फ और बाय द ऑर्डर ऑफ sabka knowledge. Section B में आते हैं, क्योंकि रियलिटी जो आता है उसको हम बता देते हैं, ये रियलिटी बताते हैं ताकि कहीं से दिक्कत ना हो। चलिए सेक्शन बी में कर रहा है कि answer any five question, short type question आ गया, इसमें आपका सात दिया रहेगा, पाँच बनाना है, और ऊपर में वही था कि अब सात में से पाँच बनाना था। देखिए यहाँ पर न्यूमेरिकल आ गया, तो न्यूमेरिकल में क्या करेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे, उसके बाद सारे गिवन को लिख लेंगे, उसके बाद देखेंगे कौन फार्मूला लग रहा है। तो उस टाइप से घर पे बनाइएगा, पहले पढ़िएगा, बनाइएगा, प्रैक्टिस करिए तभी ना होगा, अचानक नहीं ना होता है। तो इस टाइप से तो पहले इसको पढ़ेंगे फिर ध्यान से, ठीक है, क्या क्या गिवन दिया हुआ है। तो साठ माइक्रोफराड आपका कैपेसिटेंस दिया है कि साठ microfarad capacitor is connected to a इतना वोल्ट, ठीक है ना, साठ हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी एसी सप्लाई में लगा हुआ है। Determine the root mean square value of the current. अब रूट मीन स्क्वायर वैल्यू निकालना है तो पहले तो गिवन लिख लीजिए यार, आसानी से गिवन लिखिए जो जो दिया हुआ है, ठीक है। तो नोट्स के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, नोट्स वहाँ पर भेज देंगे, ले लीजिएगा वहाँ से, ठीक है, और इसको लिख के सब याद कर लीजिएगा। चलिए, the capacitance of a capacitor दिया हुआ है, microfarad ten to minus six हो गया, वोल्टेज आपका इतना वोल्ट, फ्रीक्वेंसी भी दिया हुआ है इतना वोल्ट। अब एंगुलर वेलोसिटी का यूज क्यों किया आगे आगे बताएंगे। ये भी दिया हुआ है कैपेसिटिव रिएक्टेंस एक सी बटा में नहीं, यहाँ तक दिया हुआ है, काम खत्म। अब आगे क्या करेंगे, यहाँ तक दिया हुआ है बस। अब आगे क्या करेंगे, आगे हमसे पूछ क्या रहा है, पहले देखिए क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू निकालना है आपको, ठीक है। और दिया हुआ क्या है, दिया हुआ कैपेसिटर, इंडक्टर नहीं दिया हुआ। जब कैपेसिटर दिया रहे रूट मीन स्क्वायर वैल्यू में तो कैपेसिटेंस का फॉर्मूला लगाएंगे, कैपेसिटेंस तो एक्स सी, तो one by omega C, omega का वैल्यू पता होना चाहिए, इसीलिए लिख दिया कि angular frequency equal to pi mu, ठीक है। तो फार्मूला लगाइए, कैपेसिटर, कैपेसिटर दिया हो तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस का लगाइए तो X C one by omega C, ठीक है। तो ओमेगा का जगह पर टू पाई म्यू लिख दिए तो बस बाकी सब सिमिलर है, ठीक है ना। इसका यूनिट होता है इनवर्स ओमेगा, तो सॉरी हाँ कैपेसिटिव रिएक्टेंस निकल गया। उसके बाद आर एम एस का वैल्यू क्या होता है, आर एम एस निकालने का फॉर्मूला होता है कि वी बाई एक्स सी, ये आपका रेसिस्टेंस है, ये आपका वोल्टेज है। I am S में नहीं ना करंट, करंट ही, तो करंट क्या होता है वोल्ट, और बटा में एक्स सी क्या है आपका रेसिस्टेंस है, एक्स सी रेसिस्टेंस है। तो एक्स सी क्यों निकालें, क्यों निकालें, क्योंकि हमको आगे चल के काम है एक्स सी का, इसीलिए एक्स सी निकालें, क्योंकि आपका कैपेसिटेंस कैपेसिटर का दिया हुआ है, तो रेसिस्टेंस ही होता है ना, वोल्टेज भी दिया हुआ है, आर एम एस वैल्यू यानी करंट पूछ रहा है, तो हमको पहले तो वोल्टेज, वोल्टेज दिया हुआ है, एक्स सी निकालना होगा, ठीक है ना, रेसिस्टेंस निकालना होगा, और उसके बाद आई बैठा का फार्मूला बना देना होगा, तो सिंपल हो गया। बाकी calculation R M S value two point nine ampere current, ठीक है। तो एकदम आसान हो गया, जान गए। अब इस टाइप से और देगा तो बना देंगे, अब बिना पढ़े कैसे सोचते रहिए, क्या करिएगा, सिंपल था, ठीक है। हाँ यहाँ पे सोचना था कि एंगलो इसका क्यों लगा, कैपेसिटिव रिएक्टेंस क्यों लगा, बता दिए, ठीक है ना, ताकि हमको इसका वैल्यू निकल जाए, वोल्टेज करंट दिया है तो आर एम एस निकल गया। इस टाइप से समझिएगा तो बन जाता है। चलिए अब आइए, mention the two application of microwaves, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हमेशा पूछता है, इस बार भी पूछेगा कि एप्लीकेशन बताइए, एक्सरे, अल्ट्रावायलेट रे, माइक्रोवेव सभी का पूछेगा, किसी का पूछ सकता है, तो जितना भी है पाँच छः होगा सभी को याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स, तो यू वी रे जो भी था सभी को पढ़ लीजिएगा तो याद हो जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। यूज पूछेगा। चलिए देखते हैं two uses of ultraviolet ray का। Ultraviolet ray can be use to kill the microbes, microbes को छोटे जीवाणु को मारने में अल्ट्रावायलेट का काम आता है, पहला। और पूछ रहा है, और देख लीजिए, Food and drugs company UV lamp use करती है टू क्या है sterilise their product, product clean करने के लिए, कीटाणु से मुक्त करने के लिए यूज करती है इसका कंपनी वगैरह। इसके बाद दे कैन यूज, सॉरी एक सेकंड रुकिए, हाँ चलिए ठीक है। इसके बाद आगे देख लीजिए टू यूजेज में, they can use water fats molecule, they can cause water and fat molecule vibrate, ठीक है, करने में मदद करता है। इसीलिए so they are use in cooking in the microbes, micro microwave, microwave में कुकिंग में मदद करता है। इस टाइप से जितना अपना नोट्स में देखिएगा जो जो दिया होगा यूज याद कर लेना, ठीक है। इसके बाद they are also use in radar in which by aircraft, radar वगैरह में यूज होता है और रडार समुद्र में सबका यूज होता है। एक्सरे का यूज देखिए, x ray treatment certain time the cancer वगैरह में इसका एक्सरे का यूज होता है, ठीक है। इसके बाद x ray are the particularly well known due to their use of diagnosis tool in medicine, medicine वगैरह में एक्सरे का यूज होता है। पढ़ लीजिएगा अच्छे से तो समझ में आ जाएगा। चलिए अब आते हैं, एक और न्यूमेरिकल ही दिया हुआ था, इसको भी देख लीजिए। व्हाट इज इक्विवेलेंट लेंथ, ये तो आपको एकदम याद कर लेना है, इस आपके ऊपर छोड़ दिया कि इसको याद करिए क्या होता है। थोड़ा सा इंडिकेट करेंगे कि इक्विवेलेंट लेंस वैसे लेंस को कहते हैं जो दो लेंस को कंबाइन करके जब फाइनल बनता है तो उसी को बोलते हैं इक्विवेलेंट लेंस, ठीक है। इसके बाद देखो equivalent lens focal length of two thin lens का दिया हुआ है इन कॉन्टेक्ट ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। लेंस, लेंस होगा यहाँ पे, लेंस क्या है कर, कर दीजिए। तो दो लेंस को जोड़ने में बोले कि इक्विवेलेंट लेंस मिलता है, तो इक्विवेलेंट फोकल लेंथ हो गया दोनों का, ठीक है, बीस सेंटीमीटर दिया हुआ। The power of the lens is three dioptre होता है ना, डायोप्ट्री दिया हुआ माइनस थ्री डी, ठीक है, माइनस यानी कि कनकेव हो गया, ठीक है। Then find the focal length of क्या, अदर लेंस, अदर लेंस का निकालिए फोकल लेंथ, ठीक है, कनकेव भी होता है ना माइनस का, कन्वेक्स प्लस का। अब दूसरा लेंस को निकालना है, फोकल लेंथ क्या होगा, find the focal length of other lens. तो अदर लेंसेज दोनों का फोकल लेंथ निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, अब न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल में क्या करना है, इस टाइप का बना होगा तो थोड़ा सा पहले खुद से सोचना है, अगर नहीं बना होगा तब पहले solution देख के बना लेना है, सीख लेना है। अगर पहले से बनाए होंगे, जैसे कि कुछ स्टूडेंट हमारे थे, उन लोग उन लोग बोलते हैं हम खुद से बनाते हैं, तो खुद से कैसे बना लेता है बिना पढ़े, यानी पहले पढ़ना है उसके बाद तो सोचते हैं खुद से बना कर देख नहीं बनता था, तो खुद से नहीं बनेगा जब तक आप उस टाइप से पढ़े नहीं है। तो पढ़े होंगे तो बन जाएगा, नहीं पढ़े होंगे तो कोई दिक्कत नहीं, पहले पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद इस टाइप का और प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि खुद से बनाना ठीक है, थोड़ा सोचना है, माइंड को बनाना क्रिएटिव, लेकिन कुछ फार्मूला वगैरह कुछ बनाए होंगे, कुछ बताए होंगे सर तब ना, ऐसे कैसे डायरेक्ट सर बता दिए, ठीक है, फार्मूला ही बता दिए, पढ़ा दिए, फार्मूला ही बता दिए, अब प्रैक्टिस उस टाइप से कैसे बनता है बताइएगा तब ना, कैसे बनता है जान जाइएगा, उसके बाद आप खुद से कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए इक्विवेलेंट लेंस का लिख दीजिए, डिफिनेशन लिखिए, उसके बाद इक्विवेलेंट फोकल लेंथ दिया हुआ है, देन पावर भी दिया हुआ है, तो पावर का क्या रिलेशन है, ये सब न्यूमेरिकल में क्या होता है याद करना होता है, फार्मूला कौन फार्मूला लगाएंगे और कैसे इस टाइप के न्यूमेरिकल को बनाए थे पहले तब आज बनाएंगे, नहीं बनाए थे तो पहले सीखेंगे आज तब आगे बनाएंगे।
ऐसे करके जो बता रहे हैं रियलिटी को समझिएगा तो हो जाएगा। चलिए देखिए, the focal length of the lens is इतना सेंटीमीटर दिया हुआ है गिवन में। चलिए तो गिवन दैट जो है उसको गिवन दैट छोड़ दीजिए, लिख दीजिए कि the focal length of two thin lenses contact twenty centimetre और इसका एफ से डिनोट कर दीजिएगा जो कि दे दिया है ट्वेंटी सेंटीमीटर हो गया। Power, power one by D, यानी कि पावर का फॉर्मूला दिया है minus three, minus three D. चलिए तो power of the lens is given by one by F होता है ना, पावर ऑफ लेंस का फॉर्मूला, तो वन बाई एफ हो गया, वन बाई एफ हो गया। तो एफ वन निकाल लेंगे, फोकल लेंथ निकाल लेंगे, तो one by P one, one by P one, और पी वन का वैल्यू दिया हुआ है, पी वन का वैल्यू दिया हुआ है minus three D, three D तो जीरो पॉइंट थ्री। अब देखिए दोनों का दिया हुआ, the combination of the power is given by, अब कंबाइन कैसे करेंगे, तो P one plus P two दोनों को कंबाइन करेंगे, क्योंकि इक्विवेलेंट का दिया हुआ वैल्यू बीस सेंटीमीटर इक्विवेलेंट का भी दिया हुआ है, ठीक है। P two is the power of the second lens, ठीक है ना, तो वन बाई अब पी वन पी टू दे दिए, यहाँ का वैल्यू ट्वेंटी दिया होगा, इसका वैल्यू ट्वेंटी दिया है ना, ट्वेंटी दिया है, तो वन बाई एफ टू, तो one by F minus one by F one, इसका निकाल दिए, हो गया। यहाँ पर देख लीजिए लास्ट में एफ टू इज बारह पॉइंट पाँच, so the focal length of the lens कितना है, लेंस टू इज इतना, तो दूसरा लेंस का फोकल लेंथ निकल गया। तो आसान था, फार्मूला याद होना चाहिए, कौन फार्मूला कैसे लगाएंगे। पहली बार मान लीजिए बना रहे हैं तो ठीक है, कैसे कैसे क्या हो उसको समझिए, उसके बाद समझिए कौन फार्मूला कैसे लगा दिए। देखिए पहले क्वेश्चन को समझिए, यहाँ पर क्वेश्चन कहाँ चला गया, थोड़ा सा इसको जब स्लो करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या था, इक्विवेलेंट लेंथ तो लिख देंगे, डेफिनेशन अलग से लिख दीजिए। चलिए equivalent length of focal length of two lens, two thin lenses is इतना, दोनों का दिया हुआ इक्विवेलेंट मिलाने के बाद twenty. If the power of the one lens is इतना, एक लेंस का पावर दिया हुआ है तो एक लेंस का पावर दिया हो तो एक लेंस का फोकल लेंथ निकालेंगे। Find the focal length of other lens, एक का पावर दिया है तो एक का तो निकल जाएगा वन बाई एफ से निकल गया, लेकिन दूसरा कैसे निकालेंगे, तो दूसरा के लिए इक्विवेलेंट दे दिया है तो ऐड करके निकाल दिए। बात को समझ गए, बात को समझ गए। क्वेश्चन समझिएगा तो solution आंसर भी समझ जाइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, आगे बढ़िए। आज देखेंगे सिर्फ आपको section A और section B, section C long है तो उसके अगले वीडियो में आगे चल के करेंगे उसका डिस्कस। वहाँ पर तो और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दिया है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप क्या है, स्नेल्स लॉ क्या प्रूफ करिए, डेरिवेशन है, वो सबको बताएंगे और बना लेना सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, what do you understand by the term interference of light, क्या बोले थे, coherent source, interference of light, ये सब पॉपुलर है। Mention the necessary condition for the sustain interference. अब इंटरफेरेंस अलग अलग टाइप होता है, तो सस्टेन इंटरफेरेंस का यहाँ पे आपको कंडीशन लिखना है। पहले पढ़ लीजिए, पहले पढ़ लीजिए, थ्योरेटिकल हो न्यूमेरिकल हो, पहले पढ़ना है, जानकारी इकट्ठा करना है, उसके बाद कुछ करना है। पहले पढ़ लीजिए, थ्योरी है तो उसको पढ़ना, रिवीजन करना है। तो क्या था, when the two light waves from the different sources meet together, अलग अलग सोर्स निकलते हैं एक साथ जब मिलते हैं, the distribution of energy due to one wave is distributed by other wave. अब दोनों मिलकर एनर्जी को एक वेव दूसरा वेव के बीच में एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, उसी को बोलते हैं क्या, कोहर सॉरी इंटरफेरेंस। इंटरफेरेंस होता है वहाँ पे एनर्जी डिस्ट्रीब्यूट होता है, उसी को बोलते हैं। यहाँ पे गलत किया, when the two light waves from the different source, different coherent sources, ठीक है, meet together, then the distributed energy due to one wave ये डिस्टर्ब, इसको क्या बोलते हैं, इसको इंटरफेरेंस बोलते हैं। डिफरेंस क्या था, इंटरफेरेंस, यहाँ पे छूट गया, it is called interference of light, यहाँ पे लिखना चाहिए था, इट इज को छोड़ दिया है, it is called interference of light, ठीक है। कोहेरेंट सोर्स ऑफ लाइट से निकलेंगे और ये डिस्ट्रीब्यूट करेंगे एनर्जी को दोनों मिलकर, ठीक है। इसके बाद the modification in the distribution of light, ठीक है, energy due to superposition of the two waves is called interference of light. यहाँ पर पूरा डिफिनेशन लास्ट में दिया, वो तो बोले कहाँ पर छोड़ दिया। अब देखिए यहाँ पर हो गया। इसके बाद मॉडिफिकेशन इन द डिस्ट्रीब्यूशन कैसे कैसे हो रहा है of light energy due to superposition, light आकर मिलता है तो उसी को बोलते हैं सुपर पोजिशन ऑफ लाइट। दोनों वेव्स आकर मिलेंगे, ठीक है ना, दोनों वेव्स आकर यहाँ पर ज्वाइन होते हैं तो इसको बोलते हैं सुपर पोजिशन होना। तो superposition of light wave is called interference of light. इतना नेसेसरी कंडीशन क्या है बाद में समझेंगे, पहले पूरा का पूरा डिफिनेशन था, इसको समझे होंगे तब आगे देखिए आगे क्या होता है। The necessary condition for the sustain interference का क्या है, पहला कंडीशन क्या है, two sources of light must be coherent, दोनों कोहेरेंट होना चाहिए, यानी कि दैट मीन्स क्या है, two light wave emitted by them must have the constant phase difference, और आप कह सकते हैं कि उनका फ्रीक्वेंसी सेम होगा, वेव, वेवलेंथ वगैरह सेम होगा, तो उसी को बोल सकते हैं कांस्टेंट। या फिर एंगल से भी देखा जाता है कि कांस्टेंट फेज और क्या है in the same phase, same phase और कांस्टेंट फेज में होंगे। दूसरा कंडीशन क्या है, two sources must emit of light. Chapter पढ़े होंगे तभी समझ में आ रहा होगा, नहीं तो उड़ रहा होगा ये सब, तो नहीं पहले पढ़ लेना है अच्छे से, ठीक है ना। कोहेरेंट सोर्स क्या है, इंटरफेरेंस क्या है, सब इंपॉर्टेंट है, सब वेव ऑप्टिक्स का पार्ट है, ठीक। The two sources have the same wavelength, ठीक है, but the amplitude between the them should differ as the little. Two sources are must emit the light of the same wavelength but the amplitude between them should be differ as little. Amplitude थोड़ा बहुत डिफर हो सकता है, लेकिन सेम वेवलेंथ रहेगा तो उसी को बोलते हैं हम क्या कि कंडीशन है, तभी आपका क्या होगा कोहेरेंट सोर्स ऑफ लाइट। तो कोहेरेंट सोर्स ऑफ लाइट का दो कंडीशन, पहला कंडीशन क्या था, फर्स्ट कंडीशन क्या था, इंटरफेरेंस का दो कंडीशन, इंटरफेरेंस का दो कंडीशन, पहला कि कोहेरेंट सोर्स होना चाहिए और दूसरा आपका सेम वेवलेंथ या फ्रीक्वेंसी है, जो भी बोलिए तो भी कोहेरेंट का पार्ट होता है, निकलना चाहिए। तो अब क्या होगा, कोहेरेंट सोर्स इंटरफेरेंस का काम करेगा, इंटरफेरेंस होगा। तो नेसेसरी कंडीशन है, दोनों को पढ़िएगा समझिएगा थोड़ा सा, ठीक। चलिए, यानी कि कोहेरेंट तभी होगा जब, सॉरी इंटरफेरेंस तभी होगा जब कोहेरेंट होगा और साथ ही साथ उसका वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी वगैरह सेम रहेंगे, ठीक है, फेज डिफरेंस सेम रहेगा। The phenomena define the photoelectric effect and derive the Einstein photoelectric equation. आपको डिफाइन भी करना है और इक्वेशन को डिराइव भी करना है। तो क्या होता है, पहले तो डिफाइन कर देते हैं, उसके बाद इक्वेशन को डिराइव करेंगे, ठीक। The phenomena of emission of electrons from metallic surface by the use of light और radiant energy is called photoelectric effect. Photoelectric effect क्या होता है, वैसा फेनोमेना को कहते हैं जिससे लाइट के मदद से मेटालिक पे जब लाइट पड़ता है तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन मूव बाहर निकलते हैं, उसी को बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक। तो फेनोमेना इमोशन इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं for metallic surface by the use of light. Light की मदद से मेटल के सरफेस से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं, उसी को बोलते हैं क्या हम लोग, फोटो इलेक्ट्रिक लाइट, ठीक है ना, यूज ऑफ लाइट दोनों का लाइट एरिया देखिए, energy is called photo electric effect. इसका फिगर दिखाएंगे तब क्लियर हो जाएगा। फिगर दे दिए थे यहाँ पर हम, देखिए देखिए क्या हो रहा है कि मेटालिक सरफेस से लाइट की मदद से इंसिडेंट हो रहा है, तो यहाँ से निकल इलेक्ट्रॉन निकल रहा है। तो बस यही इसी फिनोमेना को क्या बोलते हैं हम लोग, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। ठीक, चलिए तो आइंस्टीन फिर photo electric constant according to Einstein formula derive भी करना है, डिराइव भी करना है तो लिखना होगा, ठीक है, लिखना भी होगा थोड़ा सा, क्या लिखेंगे, अकॉर्डिंग टू आइंस्टीन, आइंस्टीन के अनुसार the lights of the frequency consist of a shower of photons is of energy h mu. करा जो लाइट गिरता है जिस फ्रीक्वेंसी से, तो क्या होता है ना कि शॉवर ऑफ फोटोन्स, मतलब फोटोन्स का मतलब शॉवर है, शॉवर मैंने कहने क्या बोलते हैं उसको, पूरा झुंड में गिरना, शॉवर से हम लोग स्नान करते हैं तो वैसे करके फोटोन उसमें से गिर रहे होते हैं, फोटोन यानी कि एच म्यू एनर्जी, ठीक है, इस द एनर्जी एच म्यू आप बोल ही दिया, उसमें जो एनर्जी गिरता रहता है उसमें एच म्यू के फॉर्म में एनर्जी का क्या होता है, वहाँ पे ग्रुप रहता है पूरा, बहुत सारे एच म्यू रहते हैं, जब ऊपर से गिरते रहता है तो when a photo of the light, एक को फोटो बोलते हैं, बहुत सारे को फोटोन बोलते हैं, लाइट का छोटा पार्टिकल। तो photo of a light frequency incident on a metal, जब मेटल पे गिरता है a part of energy is क्या है, acquired by the electron is use to pull out the electron from the surface. तो एनर्जी का कुछ पार्ट किसको द्वारा मतलब कि लिया जाता है, इलेक्ट्रॉन के द्वारा, उस इलेक्ट्रॉन एनर्जी को लेकर बाहर निकल जाता है, ठीक, ऑफ द सरफेस से बाहर निकल जाता है। इसके बाद of the metal surface and rest rest it is utilize in the imparting kinetic energy to the क्या है, इमिटेड इलेक्ट्रॉन। तो पहला तो एनर्जी चला गया इलेक्ट्रॉन को निकालने में, और जो बचा खुचा एनर्जी रहता है वो चला जाता है काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में आगे बढ़ जाता है, काइनेटिक एनर्जी को मिल जाता है जिससे कि इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाता है। तो एच में बोले कि एनर्जी का ग्रुप है, समूह है, पावर सोर्स बोलिए, यहाँ से दो दो पार्ट में निकल जाता है, एक आपका इलेक्ट्रॉन को निकालने में, एक आपका काइनेटिक एनर्जी में चला जाता है। एनर्जी का सब बढ़ जाता है, जो ऊपर से गिरता है, जो बोले कि light of frequency consist of shower of photons, ठीक है, इज ऑफ एनर्जी, एनर्जी के रूप में रहता है। तो दोनों कैसे कैसे निकलता है बता दिए। अब प्रूफ करना होगा ना, तो लेट लेट प्रूफ करिए कैसे कैसे क्या होता है, जो ऊपर में बोले उसी को प्रूफ करना है। कैसे करना देखिए, देखिए यहाँ पर कैसे करना है, देखिए कैसे करेंगे। मान लेंगे कि phi be the energy spend in the extracting the electron from the emitter, ठीक है ना, and one by two is the kinetic energy of the photon electron. तो हम लोग पूरा एच म्यू को मान लिए कि फाई आपका है जो निकालने में लगा, एक्सट्रैक्टिंग द इलेक्ट्रॉन को निकालने में फ्रॉम द सरफेस या इमिटेड, ठीक है ना, इमीटर मैंने जहाँ से निकला तो वहाँ से निकालने में उसको एनर्जी, और दूसरा आपका kinetic energy one by two, तो सारे को जोड़िएगा तो क्या निकलेगा, एच म्यू जो बोले थे, ठीक है। चलिए ठीक है, आगे देख लेते हैं। इसके बाद यहाँ तक हो गया। Then then the relation is known the Einstein photo electric equation हम लोग जानते हैं क्या होता है, mu naught is the threshold frequency and क्या है phi is equal to H mu naught. ये भी होता है कि phi is equal to H mu naught कब, जब म्यू नोट दिया हुआ है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं। इसको क्या लिखिएगा, H mu equal to threshold frequency क्या होता है, मिनिमम फ्रीक्वेंसी, जिससे इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं, तो मिनिमम फ्रीक्वेंसी होता है, मिनिमम फ्रीक्वेंसी लिख दिए थ्रेशोल्ड का। तो photo electric equation if mu naught is the threshold frequency then, तो फाई की जगह पे एच म्यू था ना, एच म्यू था। अब एच म्यू को बोला कि आपका क्या है, थ्रेशोल्ड है, थ्रेशोल्ड में यहाँ पे लग जाता है ऐसे करके, लग गया म्यू नोट, म्यू नोट लग गया, यानी कि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, तो आपको निकल निकालने का एनर्जी लग गया, मिनिमम फ्रीक्वेंसी जो इलेक्ट्रॉन निकलता है, और बाकी जो बाकी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम चला जाएगा। उसी को फार्मूला को यहाँ जो लिखे थे ना, उसी को यहाँ पर रिवाइव कर दिया, अच्छे से कर दिए पहला। अब आगे देखिए, where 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 V X is the क्या है, maximum velocity acquired by the electron, तो one by two M V maximum kinetic energy और बटा में एच म्यू था ना, एच म्यू था, एच म्यू में से माइनस कर देंगे एच जो थ्रेशोल्ड था निकालने वाला वो, तो उसी को मॉडिफाई करके यहाँ पर लिख दिया है। कैसे, इसको यहाँ से इसको इधर भेज दिए, इसको इधर भेज दिए और वन बाई टू के मैक्स, तो बस इसको कॉमन ले लिए। तो इस टाइप से इसको समझिए एक बार, अब इसको बनाइएगा एक बार खुद से, तो एक बार पढ़ लीजिएगा, माइंड में आ जाएगा, उसको बाद बना के देखिएगा, नहीं बनेगा तो फिर एक बार देखिएगा, उसको फिर देख के बनाइए, ठीक है ना, आ जाएगा, आ जाएगा। एक बार में आता है तो एक बार, दो बार, जैसे जितना बार में आता है हमको क्या कर लेना है, माइंड में बैठा के उसको सीख लेना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक बार में नहीं आया तो छोड़ देंगे, ठीक है, एक बार में नहीं आया तो हमको नहीं आएगा, हमको नहीं, नहीं बुझाता है कैसे, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। एक बार में आता है तो ठीक, नहीं है तो दो बार में जैसे आता है कर लेना है। चलिए एक और popular, what are de Broglie waves, de Broglie waves क्या थे इसके बारे में लिखना है आपको। तो डी ब्रोगली क्या होता है इसको पहले डिफाइन करते हैं। देखिए आपका बी में क्या है, establish the relationship between de Broglie wavelength and क्या है with the particle of the mass and kinetic, इसको बीच में रिलेशन को भी आपको क्या करना है, इस्टेब्लिश कर देना, बस स्थापना कर देना, इसको डेराइव करके प्रूफ नहीं करना है, बस लिख देना क्या रिलेशन होता है, ठीक। प्रूफ करने के लिए भी आता है कभी कभी, तो उसको भी देख लीजिएगा। यहाँ पे प्रूफ नहीं दिया है, यहाँ पे बस, क्योंकि प्रूफ क्यों नहीं दिया, तीन नंबर का क्वेश्चन है, सेक्शन बी आपको तीन नंबर का है, तो एक नंबर तो इसी में देगा, दो नंबर या डेढ़ नंबर, डेढ़ डेढ़ नंबर दोनों में, डेढ़ डेढ़ नंबर डेढ़, प्रूफ करने के लिए आता है तो कम से कम तीन नंबर में अकेले आना चाहिए, ठीक। चलिए तो डी ब्रोगली को सिंपल है प्रूफ भी, इसका डेफिनेशन देख लेते हैं। चलिए क्या होता है de Broglie waves, the waves which are associated with the matter are called, ये छोटा चैप्टर इसको पढ़ लीजिएगा, इस कॉल्ड मैटर वेव या फिर डी ब्रोगली वेव्स। जो मैटर के साथ वेव एसोसिएट होते हैं, जनरेट होते हैं, उसको बोलते हैं मैटर वेव या फिर डी ब्रोगली वेव्स, ठीक है। एक वेव तो आपका क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है, ये आपका मैटर वेव होता है, तो मैटर वेव को बोलते हैं हम लोग डी ब्रोगली वेव्स। चलिए तो थोड़ा सा इसको स्टेब्लिश कर देते हैं रिलेशन कैसे क्या है। लेमडा आपका इक्वेशन होता है, lambda is equal to एच म्यू, ठीक है, एच म्यू या फिर एच प्लैंक कांस्टेंट है, एम यू भी कर सकते हैं। वेयर लेमडा आपका लेंथ हो गया, एच प्लैंक कांस्टेंट हो गया, एम आपका मास हो गया और भी आपका वेलोसिटी हो गया, ठीक है। तो एच एम और भी, तो an electron of mass m is accelerated through a potential difference V volt and de Broglie wavelength associated with electron is कैसे होता है, H root under mu V, और ये आपका रिलेशन याद करना होगा ना कैसे डेरिवेशन है, तो ये रूट अंडर एम ई और भी उसके बाद लेमडा, ठीक है ना। Since the kinetic energy K K is equal to क्या होता है, ई वी, तो के का जगह क्या कर देंगे, ई वी को भर देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर then the de Broglie wavelength associated with the it can be written as the, तो एच आ गया और रूट अंडर टू एम के, तो काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर बैठा देंगे। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर ई वी के जगह पे हम लोग किस काइनेटिक एनर्जी को बैठा देंगे, K is equal to E V, ठीक है ना, ई वी। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसका अलग अलग होता है, ऐसा नहीं, वो जो न्यूमेरिकल जो फंसे इलेक्ट्रॉन का वैल्यू अलग बैठाए थे, लेकिन वहाँ पे डायरेक्ट दिया हुआ था गिवन में ना, गिवन में दिया हुआ था कि ई वी, ई वी का वैल्यू यहाँ पे कुछ दिया हुआ था कि थ्री थ्री ई वी कुछ करे, तो इसी कट गया था आसानी से, वोल्ट बच गया। तो अलग ऐसा नहीं कि दोनों सटा हुआ, इलेक्ट्रॉन वोल्ट यूनिट है, इलेक्ट्रॉन को अलग आप बैठा सकते हैं, ठीक है। तो ई वी हो गया आपका काइनेटिक एनर्जी के बारे में, तो यहाँ पर, यहाँ पर ई वी बैठा देंगे, ई वी की जगह पर के लिख दिए, तो root under M E V put कर दिए, बाकी सब कुछ सिमिलर था तो उसी को ऐसे कर दिए। तो अलग अलग होता है, लेकिन कहाँ पे जो कहीं पे दिया हुआ है, जिसमें न्यूमेरिकल वहाँ पे दिया हुआ था तो कट गया, तो कहीं कहीं सिंपल होता है, हम लोग को जानकारी नहीं रहती तो हम लोग दिक्कत में परेशानी में रहते हैं, ठीक है ना। कोई बता दिया समझ गया तो आसान हो गया, इस टाइप से होता है। तो पहले अच्छे से पढ़िए, उसके बाद दिमाग लगाइए, सोचिए समझिए, और फिर उसको बैठा के कैसे करके याद कर लेना कि नहीं अब हो गया, अब हमको दिमाग नहीं लगाना है, बस याद रखना है, ठीक है। तो ऐसे करके बनाइएगा, और थोड़ा सा इस समय टाइम लगता है, वीडियो तो मात्र तीस मिनट का बना, लेकिन इस तीस मिनट को वीडियो बनाने में हमको बहुत टाइम लगा है, तो टाइम लगता है, तो टाइम मेहनत थोड़ा सा लगता है, तो सपोर्ट दिखाइए ताकि मैं लॉन्ग क्वेश्चन आंसर का भी लेकर आऊँ, वो आप लोग के लिए प्रोवाइड कर दूँ सब कुछ डिटेल solution के साथ, ठीक है। तो thanks for watching and please share with your classmates before exam and sabka knowledge your Ashutosh. और कुछ नहीं कहेंगे, बस थोड़ा सा सपोर्ट दिखा दीजिए कि हाँ भैया सपोर्ट में है। लास्ट नंबर छोड़ दिए कि draw the characteristics curve on the P N junction diode वाला फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस, तो इसको बना लीजिएगा थोड़ा सा अलग अलग फिगर बनाकर, डू योर सेल्फ, ठीक है। फोर्टीन क्वेश्चन था, तो कोई भी दिक्कत नहीं होगा। न्यूमेरिकल को कैसे क्या करना है, पहले बनाना है, सीखना है, उसके बाद सोचना समझना है, और तब फिर फार्मूला। हाँ उस टाइप के बना ली तो अलग अलग सोच के बना सकते हैं, बिना बना कर परेशानी में हो जाएगा, समझ में नहीं आएगा, टाइम वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट डिस्टर्ब करेंगे तो <laughs> हम लोग होते हैं कुछ कुछ, तो उन लोग को चक्कर में नहीं रखिए। कुछ ब्रिलियंट काफ़ी होते हैं तो उन लोग माइंड एक बार सर बता दिया आ गया तो बना लिए, तो वैसे हमको नहीं करना, हमको आता है तो ठीक है, नहीं आता तो उसको solution देखेंगे और आगे बढ़ेंगे, उसको याद कर लेंगे, ठीक है, ताकि exam में रिजल्ट हम बेस्ट कर सकें। एक दो टेंशन फ्री होकर एकदम तीन काम करना है, चलिए ठीक है। इसके बाद कोई भी ये सब थ्योरेटिकल टाइप है तो इसको पढ़ना है, समझना है और नोट्स बना के उसको लिखना है, नोट्स में रिवीजन करना है। exam समय क्या करिएगा, क्वेश्चन बनाइएगा नहीं, नोट्स को रिवीजन करके जाइएगा। solution बनाइएगा जी नहीं, solution को देख कर जाइएगा कि कैसे बनाए थे, वहाँ पर भूले नहीं, फंसे नहीं, ठीक है ना। तो भूलने का पहला कारण, पहले तो स्टार्टिंग में जब बनाया नहीं है तो नहीं बन रहा है, ठीक है, दूसरा बन गया। और तीसरा रिवीजन नहीं, मान लीजिए स्टार्टिंग में नहीं बन रहा था, क्यों नहीं बन रहा था, बना नहीं थे, बना लिए तो बन गया, ठीक है, तो बन गया, देख लिए solution में जान गए तो हो गया। अब exam में भूल कैसे गए, भूल गए क्योंकि रिवीजन नहीं किया, तो नोट्स को कैसे बनाए थे ना उसको देख के जाना exam समय, तो इसको कर लीजिएगा, बना लीजिएगा। और कोई दिक्कत परेशानी होगा तो जरूर बत-, बताइएगा, कमेंट वगैरह करिएगा कि हाँ हमको कैसे क्या करना है। Economics का भी देंगे, English का भी देंगे, ठीक है, इसके बाद सब खत्म करेंगे, ठीक है दोस्त। Thanks for watching and best of luck. लग जाइए एकदम और रिजल्ट धाकड़ बनाइए, 90% लाने का प्रयास करिए कि 90 से ऊपर आवे, डाउन रिजल्ट ना हो। चलिए तो सभी को बाय एंड सभी को बेस्ट ऑफ लक।